आज हम बनाएंगे सबसे कूल रेसिपीज जो है मैगी कैनपीज इसे बनाने के लिए पैन में थोड़ा सा ओईल ले और बारी कटी हुई शिमला मिर्च डाले और उसको अच्छे तरह से सौते कर ले थोड़ी देर के पाद इसमें कटा हुआ गाजर डाले इसमें नमक स्वाद अनुसार डाले ताके आपकी जो गाजर और सिमला मिर्च वह अच्छी तरह से पक जाए और अब यह पक चुका है तो इसमें उबला हुआ मैगी नूडिल्स डाले और इसे अच्छी तरह से पैन में मिक्स कर ले और अब इस रेसिपी का सीक्रेट इंग्रिडियंट है जो है कि पाउपाजी मसाला वो डाले हमने यहाँ पर करीबन 2 मैगी नूडल पकेट लिया है तो उसके अंदर का जो मसाला है वो भी आप इसमें डाल दें और उसके बाद थोड़ी सी तो अब के एक्स्ट्राइस के लिए आप मैगी एक्स्टाइस स्पाइसी मसाला भी डाल सकते हैं इसे क्या होगा? इसे आपकी जो मैगी है वो इतम एक्स्टाइस वाली हो जाएगी and you will love it very much चले तो आपकी बढ़ी असी मैगी तो आप रेडी हो चुकी है अब ताइम हा गया है कि इसको अन्दर हम सर्फ कर ले और इसको अच्छी तरह से आपको गार्निश करना है सिम्ला मिर्च से colorful green and red शिम्ला मिर्च and then your maggie canopies is ready and it's yummy recipe specially you have to make for your kids. What do you say moms? कि करूँ कि अच्छूओड़त निम्ला मिर्च कर भती से अचिए और इसको विला है अच्छ हा गिला दोम प्पला गया है और याल है और सोममें पर तरह इने अमें खर अश्छी. झाल झाल